चुनाव के मौसम में फ्री रेवडियां बाटने की राजनीती को लेकर आज सुप्रिम कोट में सुनवाई हुई सुनवाई के दौरान चुनाव आयों को कोट ने फटकार लगाई तो वही केजरिवाल ने फ्री स्कीम का बचाफ किया फ्री स्कीम से देश की अर्थववस्था को हो रहे नुकसान को लेकर सुप्रिम कोट का रुख काफी सकत नजर आया अब इस मामले की सुनवाई सुप्रिम कोट 17 अगस को करेगा देखते हैं ये रिपोर्ट चुनाव में मुफ्त की योजनाओं को लेकर आज सुप्रिम कोट में एहम सुनवाई हुई फ्री की योजनाओं से देश की अर्थववस्था को भारी नुकसान होने का हवाला देते हुए याचिका दाखिल की गई है चुनाव आते ही मुफ्त की योजनाओं की घोषना होने लगती है वोट पाने के लिए कोई बिजली माफ करने का आयलान करता है तो कोई लैप्टोप बाढ़ता है कर्ज माफ करने की होल लग जाती है कोट में याचिका दायर कर मुफ्त खोरी की गोश्टना करने वाली पार्टियों की मानता रद करने की मांग की गई है सियासी दलो के इस रेवडी कल्चर को लेकर सुप्रिम कोट सक्त हो गया है फ्री योजनाओ को लेकर दायर याचिका पर तीन अगस को सुनवाई हुई थी पिछली सुनवाई के दौरान कोट ने एक कमेटी बनाने की बात कही थी राजनेतिक दलो की फ्री योजनाओ को लेकर सुप्रिम कोट में आज फिर सुनवाई हुई चुनाव में फ्री स्कीम के वादों पर रोक लगाने की मांग को लेकर सुप्रिम कोट में करीब 20 मिन तक सुनवाई हुई सुनवाई के दोरान कोट ने चुनाव आयोग को कड़ी फटकार लगाई चीफ जस्टिस एनवी रमन ने आयोग से पूछा कि आपने हलफ नामा कब दाखिल किया रात में हमें तो मिला नहीं सुबह अखबार देख कर पता चला चीफ जस्टिस एनवी रमन और जस्टिस किरिश्ट मुरारी की बैंच ने मामले की सुनवाई की सीनियर एड्वोकेट कपिल सिब्बल कोड सलाकार और अभिशेक मनु सिंग्वी आपकी ओर से पेश हुए इस मामले पर अगली सुनवाई अब 17 अगस्ट को होगी सुनवाई के दोरां चीफ जस्टिस ने कहा कि भारत जैसे गरीब देश में इस तरह का रवया सही नहीं है चुनाव में घोशना के वक्त पॉलिटिकल पार्टी ये नहीं सोचती कि पैसा कहां से आएगा मुफ्थ चुनावी वादे और सोचल वेलफेर इसकी में फर्क है जवाब में कपिल सिब्बल ने कहा ये एक जटिल मुद्दा है जिसे सुनने के लिए डेटा चाहिए पीजेपी नेता अश्वनी उपाध्याय ने जनहित याचका दायर की है जिसमें मांग की गई है कि चुनाव में उपहार और सुविधाय मुफ्थ बाटने का वादा करने वाले दलो की मानिता रद की जाए डीबिलाइफ की रिपोर्ट